नमस्कार, Haryana कर्मचारी चयन आयोग की Haryana महिला पुलिस भर्ती की लिखित परीक्षा का परिणाम हो चुका है जारी, जैसा कि आप सभी को मालूम है। अब आगे का प्रोसेस क्या रहेगा, आगे का शेड्यूल क्या रहेगा, अब कहाँ जाना है, क्या लेकर जाना है, वो सारी क्वेरीज आपकी इस छोटी सी वीडियो में मिल जाएगी, आपकी भ्रांतियां दूर हो जाएंगी। इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देख लेना। अगर पूरी वीडियो देखने के बाद आपको वीडियो लगे इन्फॉर्मेटिव, जानकारीप्रद, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन वाली उस घंटी को दबा देना ताकि आपको मिलती रहे हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की प्रत्येक भर्ती से संबंधित Haryana विद्यालय शिक्षा बोर्ड भिवानी की हर लेटेस्ट अपडेट, शिक्षा जगत की हर लेटेस्ट अपडेट, वो सारी की सारी आपको इसी चैनल पर मिलेंगी। तो बेल आइकन वाली घंटी भी दबा लेना। तो जैसा कि आप सभी को मालूम है, Haryana Police महिला कांस्टेबल की जो लिखित परीक्षा थी उसका रिजल्ट आ चुका है। अब आगे फिजिकल यानी रेस होगी एक किलोमीटर छः मिनट के अंदर और उसकी डेट रहेगी 11 से 13 अक्टूबर तक और ये रेस होगी, ये फिजिकल होगी पंचकूला के अंदर। आज उनके एडमिट कार्ड भी आ जाएंगे। आज यानी 9 अक्टूबर को उनके एडमिट कार्ड भी आ जाएंगे। इन छात्राओं को दो original admit card with attested की कॉपी और एक आईडी प्रूफ साथ लेकर जाना है अपनी फिजिकल के लिए पंचकूला में। फिजिकल के बाद जो छात्राएं, जो कैंडिडेट पास होंगी फिजिकल के अंदर, उनकी हाइट की पैमाइश होगी और उनका डीवी होगा। इस प्रकार का आगे का प्रोसेस रहेगा। पहले फिजिकल होगी, एक किलोमीटर की रेस छः मिनट के अंदर, 11 से 13 अक्टूबर पंचकूला में एडमिट कार्ड आ जाएंगे। उसके बाद उनको लेके क्या जाना है, इन कैंडिडेट को दो original admit card with attested copy, एक आईडी प्रूफ और फिजिकल के बाद जो कैंडिडेट होंगे पास, उनकी हाइट की पैमाइश यानी कि कद की पैमाइश होगी और आगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, डीवी होगा। तो अभी तक का प्रोसेस ये है। जैसे ही जो भी प्रोसेस आएगा इस भर्ती से जुड़ा आपको प्रत्येक मिलता रहेगा। दोबारा आपको ढेर सारी शुभकामनाएं आपका परीक्षा का परिणाम पास होने पर। तो जल्द मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए राम राम, नमस्कार।